तो what is constitution, संविधान क्या है? कई बार हम सुनते हैं ना कि हमारा देश संविधान से चलता है, हमारे देश में संविधान से ऊपर, constitution से ऊपर कुछ नहीं है। तो एक क्वेश्चन यार दिमाग में आता है कि ये संविधान कौन सी भलाई, वास्तव में संविधान होता क्या है, what is constitution. तो इस चीज को डिस्कस करने से पहले my dear friend आपको थोड़ा सा पीछे की ओर लेकर चलते हैं। पुराने जमाने में आपको पता है कि राजा महाराजाओं का राज होता था, क्लियर। सबसे ऊपर किसी भी स्टेट में, किसी भी राज्य में किसकी चलती थी? राजा की, ठीक है। तो राजा की चलती थी, तो उस टाइम सबसे ऊपर टॉप मोस्ट पर कौन सा, कौन होता था? That is king crown, clear है, ओके। अब समझना, राजा है, राजा के राज की मान लो टोटल सिटीजन, टोटल नागरिक इतने मान लो एक करोड़, एक करोड़ लोग वहां पर रहते हैं, ठीक है। राजा है, राजा के राज में एक करोड़ लोग वहां पर रहते हैं। और राजा का कुछ विश्वसनीय लोगों का एक ग्रुप होता है, एक मंत्री परिषद बोल सकते हैं, मंत्रिमंडल हम मान सकते हैं, मंत्रिमंडल बोल सकते हैं, जिसमें सारे बड़े-बड़े मंत्री होते थे, सेनापति वगैरह, कोषाधिकारी वगैरह, जितने भी रेवेन्यू वगैरह कलेक्ट करते थे, तो सारे वो मंत्री होते थे। तो ये क्या करता था राजा, इन लोगों के साथ मिलकर कुछ रूल्स और रेगुलेशन बनाता था। अब एक करोड़ जनता है, एक करोड़ जनता पर प्रॉपर कंट्रोलिंग भी तो करनी होगी कि भाई चोरी करेगा कोई तो इसकी सजा क्या होगी, तो उसका एक अलग डिपार्टमेंट बना दिया। रेवेन्यू कर कैसे लेंगे? अब राजा, आपको पता था ना, पता है ना कि पुराने जमाने में बहुत ज़्यादा टैक्स लिया जाता था, तो लगान कर, वसूली कर, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की कितनी सारी वसूली वगैरह ली जाती थी, तो उसके लिए एक अलग डिपार्टमेंट था, ठीक है। कोई गरीब लोग हैं तो उनके लिए कई बार उनको गरीबों की मदद भी करते थे राजा महाराजा, उनके लिए फ्री फूड वगैरह कई सारी चीज़ें भी करते थे, ठीक है। तो एक तरीके से डिपार्टमेंट था। तो इनके लिए यहाँ पर क्या था कि रूल्स और रेगुलेशन थे, कुछ रूल्स और रेगुलेशन थे जो नागरिकों को फॉलो करने होते थे, और इन रूल रेगुलेशन से ही पूरा राज्य चलता था उस टाइम, ठीक है। रूल्स एंड रेगुलेशन तो होगा, आपके घर पे भी रूल्स रेगुलेशन होंगे कि ड्रिंक करके घर पे नहीं आना, रात को दस नौ बजे के बाद नहीं आना, तो एक प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशन हर जगह होते हैं। वैसे ही इसको बोलते हैं that is monarchy system. जो पहले था मोनार्की सिस्टम होता था, वहां पर वंशवाद चलता था, पीढ़ी दर पीढ़ी राजा बनता जाता था, कोई इलेक्शन नहीं होता था, क्लियर है मोनार्की सिस्टम। अब हमारा आ गया that is republic system. At present हमारा क्या चल रहा है, that is Republic system. तो हमारे रिपब्लिक सिस्टम हमारे इंडिया के अंदर सबसे बड़ा कौन है, that is president, राष्ट्रपति। सबसे ऊपर कौन है, सबसे टॉप में first person of country कौन है, that is president, clear है, राष्ट्रपति। ओके, अब बात आती है that is about the citizen, नागरिक जो हम लोग हैं। और सेकंड होता है that is government. Government that is सरकार। गवर्नमेंट के चार पिलर है ना, आपको पता होगा गवर्नमेंट के, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी और फोर्थ वन है that is media, press. तो विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका पूरे ये सारे गवर्नमेंट सरकार के पार्ट है, ठीक है। तो देखो गवर्नमेंट और सिटीजन के बीच में प्रॉपर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग कैसे हो, इनके बीच में समन्वय कैसे स्थापित हो, कैसे हमारा सिस्टम एक अच्छे तरीके से काम करे, कैसे जनता को स्कीम्स का फायदा मिले, कैसे लोगों के सिटीजन्स के वेलफेयर के लिए काम हो, कैसे सिटीजन्स अपनी ड्यूटी को फॉलो करें, इनके लिए कुछ रूल्स और रेगुलेशन बनाए गए। कुछ रूल्स और रेगुलेशन यहाँ पर भी बनाए गए और रूल्स और रेगुलेशन को एक रिटर्न डॉक्यूमेंट तैयार किया गया, एक बहुत बड़ा रिटर्न डॉक्यूमेंट तैयार किया गया। उसमें कई सारे रूल्स और रेगुलेशन बनाए, सबकी ड्यूटी बनाई, फंडामेंटल राइट वगैरह दिए कि आपके ये अधिकार है, आपकी ये ड्यूटियां है, ये रूल्स एंड रेगुलेशन है, पर्टिकुलर क्राइम की पर्टिकुलर ये सजा होगी। तो वो एक रिटर्न डॉक्यूमेंट तैयार किया गया। उस रिटर्न डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग पूरा देश चलता है, समझ रहे हो, उस रिटर्न डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग पूरा देश चलता है। और जो वो रिटर्न डॉक्यूमेंट है जिसके अकॉर्डिंग पूरा देश चलेगा, उसी रिटर्न डॉक्यूमेंट को हम बोलते हैं that is constitution. उसे हम क्या बोलते हैं, that is संविधान। क्लियर है? I think आपको यह पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि हमारा देश संविधान से चलता है। तो एनी रिटर्न डॉक्यूमेंट, वो रिटर्न डॉक्यूमेंट जिसमें सारे रूल्स एंड रेगुलेशन दिए गए, जिसके अकॉर्डिंग गवर्नमेंट और सिटीजन, सिटीजन के बीच का एक रिलेशनशिप स्टेबलाइज किया गया, एक प्रॉपर चीज बताई जिससे पूरा स्टेट गवर्न होगा उन रूल्स एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग, तो उस रिटर्न डॉक्यूमेंट को हम बोलते हैं that is constitution. I think आपको ये चीज अब कभी भी, अ, डाउट क्रिएट नहीं होगा। Thank you so much. Channel पर नए हो तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें।